सभी को नमस्कार और सभी को राम राम। उम्मीद है सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने एग्जाम की अच्छी तैयारी कर रहे होंगे। आज का जो सेशन रहने वाला है Punjab and Haryana high court driver भर्ती का, जो 14 जनवरी 2024 को आपका पेपर हुआ, उसमें सेकंड शिफ्ट का पेपर अभी प्रथम शिफ्ट का जो पेपर है हमने सॉल्यूशन करवा दिया है, आपको मिल गया होगा, आपने देख लिया होगा, उम्मीद करता हूं। और आज ये जो सेकंड शिफ्ट का पेपर है जो कि शाम को आप देख पा रहे हैं यहाँ पे चार बज के तीस मिनट से पांच, साढ़े पांच तक चला था, एक घंटे का टाइम था, अस्सी क्वेश्चन पूछे गए। तो आज इन क्वेश्चंस पर हमारी चर्चा जो है रहेगी। थोड़ा सा मैं इस प्रश्न को जूम कर देता हूं, आपको कम दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो ये प्रश्न है आज का ना। प्रश्न नंबर एक हमारे सामने है, मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? देखो इसको ध्यान दो भाई, सही है पूछा है भाई। तो ऑप्शन नंबर एक है, हिट एंड रन मोटर दुर्घटना का अर्थ है मोटर वाहन या मोटर वाहनों के उपयोग से उत्पन्न होने वाली दुर्घटना जिसकी पहचान इस उद्देश्य के लिए उचित प्रयासों के बावजूद सुनिश्चित नहीं की जा सकती। इसका यहां पर कई बार आता है, युक्ति युक्त जांच के बाद भी वाहन पकड़ में नहीं आता है, बिल्कुल ये सही कथन है। बीमा की पॉलिसी में बीमा का प्रमाण पत्र शामिल है। कोई भी इंश्योरेंस होता है तो इंश्योरेंस अगर उसका सर्टिफिकेट आपके पास नहीं है या सर्टिफिकेट नहीं होता है तो फिर बीमा जो उसकी पॉलिसी होती है वो लागू नहीं होती है। सर्टिफिकेट आपके पास होना जरूरी है, वो चाहे आप एक दिन, दो दिन, तीन दिन बाद में भी कोई भी जो इंश्योरेंस कंपनी होती है वो बीमा कर देती है और आपको सर्टिफिकेट नहीं दे तो फिर क्या गारंटी है बीमा की, है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान देना है। तो ऑप्शन नंबर दो भी सही है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट हो जाएगा, दोनों कथन सही है, ठीक है ना। इस भाई ने ऑप्शन नंबर दो को जहां यहाँ पर जो है सिलेक्ट किया है, तो ये बीमा की पॉलिसी में बीमा का प्रमाण पत्र शामिल है, बिल्कुल ये भी कथन ठीक है। प्रश्न संख्या दो आपके सामने आ चुका है भाई, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है एकदम, ये बाहर जा रहा है, ठीक है। स्थायी ड्राइविंग लाइसेंस के लिए आवेदन करते समय निम्नलिखित में से किस दस्तावेज की आवश्यकता होती है? स्थायी परमानेंट जो ड्राइविंग लाइसेंस होता है, तो वाणिज्यिक वाहन लाइसेंस की स्थिति में फॉर्म नंबर पांच, ये ओल्ड रूल है भाई। अब जो न्यू है ना, न्यू में अब आपको बता दूं मैं फॉर्म संख्या कौन सा काम में आता है, फॉर्म संख्या दो काम में आता है सारथी पोर्टल पर, ठीक है। ये नया रूल है भाई, बता दूं मैं आपको। ये दोनों शिफ्ट में प्रश्न आया, दोनों में हिसाब से ये जो है मतलब कि ये गलत दिया गया, लेकिन ये ओल्ड रूल है, पुराना नियम है। नंबर दो कथन है पीयूसी प्रदूषण नियंत्रण प्रमाण पत्र। भाई ड्राइविंग लाइसेंस को लेके इसका कोई यहाँ पर जो है मीनिंग नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर दो गलत यहाँ पे हो जाएगा, तो केवल कथन एक सही हुआ है ना, तो ऑप्शन नंबर दो करेक्ट है। प्रश्न संख्या तीन, नवंबर 2023 तक की स्थिति के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? हिंदी, सिंधी, नेपाली, अंग्रेजी जो भाषा है वो यहाँ पर आठवीं अनुसूची जो है जिसमें भाषाओं का उल्लेख किया गया है वहां अंग्रेजी शामिल नहीं है। प्रश्न संख्या चार आपके सामने है, ठीक है, किसी सड़क चिन्ह के प्रभावी होने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी मूल आवश्यकता, भाई सड़क चिन्ह को लगाने का क्या अर्थ होगा? तो स्पष्ट और साधारण अर्थ प्रदर्शित करे, मतलब जो सड़क चिन्ह है उसका अर्थ क्या है और वो स्पष्ट रूप से स्पष्ट भी हो, मतलब दिखने में आसान हो, ध्यान आकर्षित करे, आपका ध्यान भी वहां पर जाए, ऐसी स्थिति में सड़क संकेत लगाना चाहिए। तो दोनों कथन सही है, कोई इसमें डाउट नहीं है। प्रश्न संख्या पांच जो है एक मैथ का प्रश्न है, आप देख लीजिएगा। प्रश्न संख्या छह है, यहां पर देखो सबसे पहला जो ये छठा संकेत है, सबसे पहला जो संकेत बनता है वो बनता है पीछे से आने वाले व्हीकल के लिए। नंबर दो संकेत बनता है सामने से आने वाले संकेत के लिए। नंबर तीन, जो हाथ आपका पीछे वाले वाहनों को रोक रहा था वो लेफ्ट वाले व्हीकल को रोकेगा। और नंबर चार, जो हाथ आपका फ्रंट से आने वाले व्हीकल को रोक रहा था वो फिर अब राइट साइड से आने वाले व्हीकल को रोकेगा। तो ये चार नंबर संकेत है, मैं बता दूं, वो चार नंबर संकेत का मतलब ये होता है लेफ्ट राइट के साथ में रियर एंड फ्रंट के भी व्हीकल रुकेंगे, मतलब सभी वाहनों को बंद करने का चेतावनी संकेत यहाँ पे होता है। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। देखने में तो ऐसा लगता है कि ये राइट का कह रहा है, ये लेफ्ट का कह रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये लेफ्ट के साथ में रियर का भी कह रहा है, ठीक है, और ये राइट के साथ में फ्रंट का भी कहता है। ऐसा आपको थोड़ा सा ध्यान से इसको समझना है। तो ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार पुरुषों और महिलाओं की साक्षरता दर में अंतर, अंतर पूछा है अभी, तो 16.3 का ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। तुंगभद्रा निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? तुंगभद्रा कृष्णा नदी की सहायक नदी है, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। प्रश्न नंबर नौ जो है आपके गणित से संबंधित है, तो आप इसको देख लेना। और प्रश्न नंबर ये जो है, ठीक है, प्रश्न नंबर दस आप देख लें, सड़क चिन्ह या संकेत सम्मेलन वियना में। दोस्तों देखो ये भी पूछा गया था अभी आठ नंबर उन्नीस सौ अड़सठ को ये सम्मेलन कहाँ हुआ? ये प्रथम शिफ्ट में था, और इसमें पूछा कब हुआ, तो देखो पहली शिफ्ट और दूसरी शिफ्ट में मिले जुले प्रश्न है। तो ये आठ नवंबर उन्नीस सौ अड़सठ को वियना में सड़क चिन्ह और संकेत सम्मेलन यहाँ पर हुआ था, और उन्नीस सौ उनपचास में जेनेवा, जेनेवा स्विट्जरलैंड में हुआ था, तो उसका भी आपको ख्याल रखना है। तो ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या ग्यारह आपके सामने है गणित का, आप देख लेना इसको, और इसको थोड़ा सा ध्यान से हम समझते भी हैं। तो मयंक पूर्व की ओर, माना कि ये केंद्र बिंदु है और यहाँ पे क्या है, आप कह सकते हैं नॉर्थ है, ठीक है, ये नॉर्थ है। अब ये जो है यहाँ से चलता है किधर, मयंक पूर्व की ओर चलता है, नॉर्थ से अब पूर्व चलेगा तो 25 किलोमीटर इधर चला, 15 किलोमीटर में दाईं ओर मुड़ता है, ये राइट में मुड़ गया, ठीक है, और फिर दाईं ओर मुड़ के 25 वापस चलता है, ठीक है। उसके आरंभिक बिंदु उसकी अंतिम बिंदु से कितनी दूरी पर और किस दिशा में है, तो देखो ये इधर क्या है, नॉर्थ है ना, तो यहां से ये जो दूरी है ये 15 और उत्तर दिशा में हो जाएगा। Option number C correct answer हो जाएगा। प्रश्न संख्या आपके सामने 12, मोटरयान ड्राइविंग विनियम 2017 के अनुसार किसी वाहन को नहीं रोका जाएगा ऐसे स्थान जहां सड़क संकरी है या दृश्य बाधित है, बिल्कुल ठीक कथन है।
त्वरण या मंदन लेन हो, यानी या तो आपको स्पीड बढ़ानी हो या मंद करने की के लिए लेन हो, तो वहां पर भी आपको क्या है, गाड़ी को नहीं रोकना चाहिए। स्पीड को कम करने के लिए या धीम मतलब बढ़ाने के लिए अगर कोई लेन है तो वहां पर भी आपको वाहन को नहीं रोकना चाहिए। तो दोनों कथन क्या है, सही है। ऑप्शन नंबर दो राइट आंसर हो जाएगा और इस भाई ने भी सही लगाया है। ये आपका जो है रीजनिंग का सवाल है और ये सवाल इस भाई ने गलत किया है और ये भी सवाल गलत है। देखो रीजनिंग के छोटे छोटे सवाल है, एकदम गलत कर रहे हैं, देखो ऐसा नहीं करना चाहिए। सरल प्रश्न एकदम। चेतावनी से संबंधित यातायात चिन्ह का आकार, चेतावनी आया नाम तो त्रिकोणीय त्रिभुज, एकदम आसान है, ट्रायंगल में होता है ना। और जो आयताकार होते हैं सूचनात्मक होते हैं, गोलाकार वाले आदेशात्मक होते हैं। प्रश्न संख्या सोलह साधारण ब्याज से संबंधित है और ये प्रश्न इस भाई ने भी सही किया है। और सत्रह नंबर प्रश्न है, यहाँ पे इस भाई ने और गलत कर दिया। देखो रीजनिंग के सारे सवाल गलत हो रहे हैं। प्रश्न संख्या अठारह, मोटरयान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अनुसार मोटर वाहन दुर्घटना निधि का ऑडिट, ऑडिट शब्द का प्रयोग आ जाए ना जो भारत सरकार का हो, जैसे कि भारत सरकार, एक तो राज्य सरकार होती है, एक भारत सरकार होती है, तो भारत सरकार में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो होता है, इसका काम ही क्या होता है, इसका काम ही ऑडिट करना होता है। वो फंडिंग, जो फंडिंग जो खर्चे होते हैं ना, उन खर्चों की जांच पड़ताल काम कौन करता है, भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। तो ऑप्शन नंबर चार ये है सही है एकदम। प्रश्न संख्या उन्नीस, कोंकणी, इसको मैं जूम कर देता हूं थोड़ा, प्रश्न आपको दिखाई दे आसानी से। कोंकणी भाषा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह देवनागरी लिपि में लिखा जाता है और ये गोवा की आधिकारिक भाषा है, तो ये भी दोनों कथन सही है। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या बीस आपके सामने है जो कि रीजनिंग का प्रश्न है, तो ये आप देख लेना। प्रश्न संख्या इक्कीस आपके सामने आ गया है, जूम आउट कर देता हूं और ये देखो ध्यान से देखो इस प्रश्न को, कितना गजब का प्रश्न है। देखो आप थोड़ा सा, श्रेणी खालिस्तान का अर्थ है एक मोटर वाहन जिसका उपयोग यात्री यात्रियों और उनके सामान को ले जाने के लिए किया जाता है, है ना। तो थोड़ा सा इसको मिटा देता हूं, बस थोड़ा सा मैं इसको छोटा कर देता हूं, और है ना, हाँ, यानी कि उसका वाहन का प्रयोग क्या है, यात्रियों को और उनके सामान के लिए। मतलब कि आपको मैंने कल बताया था, एल जो होता है वो दो व्हीलर जो व्हीकल होते हैं उसके लिए होता है, और एम होता है वो यात्री वाहन होता है, और जो एम कैटेगरी होती है वो किसके लिए होती है, माल यान के लिए। तो इसे एम यात्री आया ना, यात्री आते ही एम कैटेगरी फिक्स हो गई, मतलब कि पहला गलत हो गया, पहला गलत हो गया, वो चार नंबर भी गलत हो गया। अब दोस्तों यहां पर देखो कंडीशन दी गई, अगर कंडीशन नहीं आती तो आपको यहां पर केवल एम करना था, है ना, लेकिन यहाँ कंडीशन आ गई है कि ड्राइवर की सीट के अलावा आठ से अधिक सीटें होती है, अधिकतम भार पांच टन से अधिक होता है, तो यहाँ पर option number B right answer हो जाएगा दो नंबर, है ना। तो इस भाई ने भी बहुत अच्छे ढंग से इस प्रश्न को है सही किया है।
एकदम सिंपल प्रश्न है, चित्र में दर्शाया गया सस्पेंशन को पहचाने तो स्प्रिंग है, स्प्रिंग को कोयल बोला जाता है, कोयल स्प्रिंग सस्पेंशन हो जाएगा। बहुत अच्छा है, लेकिन इस भाई ने देखो ऑप्शन चूज ऑप्शन एक लीफ स्प्रिंग, यहाँ क्या देख के कर दिया आपने। लीफ तो कबाड़ी होती है, जो पत्तियां होती है ऐसी लंबी लंबी, है ना, इसके नीचे और छोटी पत्ती होगी और इसकी छोटी और छोटी छोटी पत्ती होगी इस टाइप से, है ना, तो इस टाइप से होता है। और यहाँ सेंटर बोल्ट होता है बीचों बीच, है ना, तो ये आपको ध्यान है, ये आई होल होते हैं यहाँ पे, ये होता है लीफ तो, है ना, तो ये कोयल स्प्रिंग है, तो ध्यान रखना है थोड़ा सा गलत मत करो ऐसे। पचास सीसी इंजन क्षमता तक के वाहनों के लिए ड्राइविंग लाइसेंस प्राप्त करने के लिए आवेदक की आयु 50 सीसी इंजन क्षमता तक, मतलब इससे कम होगा, इससे ज्यादा नहीं हो सकता। ज्यादा होते ही आपको क्या करना पड़ेगा, 18 साल की उम्र प्राप्त करनी पड़ेगी, वरना 16 साल से काम चल जाएगा। साथ ही माता पिता या अभिभावक जो आपका संरक्षक है उसकी लिखित में सहमति होगी, है ना, तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये गणित का प्रश्न है और इस भाई ने भी बहुत अच्छे से इसको किया सही। सभी त्रिकोणीय सड़क चिन्ह जो होते हैं वो किस रंग में होते हैं, लाल कलर में होते हैं। आप सभी को पता है कि आदेशात्मक जो चिन्ह होते हैं जो गोल आकृति में होते हैं, वो मतलब कि एक टाइप से मैं कह सकता हूं वो गोल आकृति में तो होते हैं, गोल में तो होते हैं, साथ ही वो किस किस कलर में हो सकते हैं आपको पता होगा। तो वो एक तो रेड में हो सकते हैं, रेड में, और एक वो आपके ब्लू में हो सकते हैं। किस में हो सकते हैं, ब्लू में, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आज मेरे पास में जो है ना, जो इंक एक्सपी पेन नहीं है मेरे पास, इसलिए थोड़ा सा दिक्कत आ रही है लिखने में, तो आप, आप थोड़ा सा एडजस्ट करना, मैं बोल के बता दूंगा। यानी आदेशात्मक सड़क चिन्ह होते हैं वो रेड और ब्लू दोनों में होते हैं। इंफॉर्मेटिव जो साइन होते हैं ना वो हमेशा ब्लू, ब्लू में होंगे, ब्लू या ग्रीन में। लेकिन ये जो त्रिकोणात्मक संकेत है वो हमेशा रेड में ही होते हैं, त्रिभुज वाले संकेत। ये प्रश्न संख्या 26 आपके सामने है, विषम बताना है, रीजनिंग का प्रश्न है, इस भाई ने भी सही किया है। प्रश्न संख्या 27 गणित का है, इस भाई ने गलत कर दिया है। प्रश्न संख्या 28, वाहनों में सभी खालिस्तान उष्मातापी एक सिद्धांत पर कार्य करता है, अर्थात एक ताप इकाई एक वाल को संचालित करती है। ताप इकाई का नाम आती है टेम्परेचर, वाल का मतलब आती है थर्मोस्टेट वाल, है ना। उष्मातापी को ही हम थर्मोस्टेट कहते हैं, या थर्मोस्टेट जो होता है इसका हिंदी में नाम उष्मातापी होता है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या उनतीस आपके सामने है, गिव रेखा सामान्यतया से चिन्हित रेखा है जो जंक्शनों पर खालिस्तान चिन्हित होती है। एकल बिंदु रेखा, दोहरी बिंदु रेखा, दोहरी बिंदु रेखा तिरछी और एकल बिंदु रेखा तिरछी। तो ये जो गिव रेखा होती है, पहली बात तो तिरछी होती है, तो एक और दो तो गलत हो जाएंगे, है ना। और ये जो गिव रेखा होती है वो जंक्शनों पर दोहरी रेखाएं होती है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या तीस आपके सामने है, यदि मांग की कीमत लोच से अधिक है तो वास्तु की मांग लोचदार कहलाएगी। नए मोटर वाहन पंजीकरण की तिथि से खालिस्तान की समाप्ति के बाद प्रदूषण नियंत्रण में के लिए पुनः प्रमाणित किया जाना चाहिए। मतलब पीयूसीसी जो होता है वो नई गाड़ियों के लिए कितने साल के लिए वैलिड है ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर दो यहां पर एक वर्ष राइट आंसर हो जाएगा। 2017 से पुराने व्हीकल है उनके लिए छह माह के लिए होता है।
प्रश्न संख्या बत्तीस आपके सामने है, भारत के प्रायद्वीपीय पठार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह एक मेज की आकृति वाला स्थल है जो पुराने क्रिस्टलीय, आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों से बना है। यह गोंडवाना भूमि के टूटने एवं अफवाह के कारण बनता है। तो दोनों कथन क्या है? सही है। प्रश्न संख्या तैतीस रीजनिंग का सवाल है और प्रश्न संख्या आप देख पा रहे हैं चौतीस, दिए गए यातायात चिन्ह का क्या अर्थ है? ट्रक है और ट्रक में एरो जो बनाया गया है, एक एरो इधर जा रहा है, एक लेफ्ट में एक राइट में, बाहर की ओर जा रहे हैं, तो ये लेंथ होती है। तो ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा लंबाई सीमा। यही एरो अगर एरो अंदर की ओर आते हैं ना, एक दूसरे की ओर आपस में, तो ये क्या होता, विड्थ हो जाती है यहाँ पे, विड्थ हो जाती। ये आपको ध्यान देना है। तो इस भाई ने भी इसको सही लगाया है, बहुत अच्छा। और ये आपका पैंतीस नंबर प्रश्न है जो एक प्रकार से आप कह सकते हैं गणित का प्रश्न है। प्रश्न संख्या छत्तीस, भारत में राज्य कार्यकारिणी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इस सही या गलत को पूछ देख लेना भाई। राज्य की कार्यकारी शक्ति संवैधानिक रूप से राज्यपाल विनीत होती, बिल्कुल ठीक कथन है। किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, ये भी ठीक है। तो दोनों कथन क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। प्रश्न संख्या सैंतीस, मोटरयान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी की किस धारा का शीर्षक ड्राइविंग लाइसेंस की आवश्यकता? धारा तीन जो है ड्राइविंग लाइसेंस की जो है नीड ऑफ ड्राइविंग लाइसेंस आवश्यकता के बारे में बताता है। धारा चार आयु सीमा के बारे में, धारा आठ जो है लर्निंग लाइसेंस के बारे में, धारा नौ ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने के बारे में, धारा तेरह ड्राइविंग लाइसेंस पूरे भारत में मतलब मान्य होगा इसके बारे में, और धारा चौदह ड्राइविंग लाइसेंस कितने साल के लिए वैलिड होगा इसके बारे में बताती है, ठीक है ना। तो धारा पंद्रह रिन्यू के बारे में बताती है, तो ये आपको ध्यान रखना है। प्रश्न संख्या अड़तीस, किसी वाहन का निम्नलिखित में से कौन सा डैशबोर्ड चिन्ह ब्रेक तापमान दर्शाता है? देखो डैशबोर्ड चिन्ह ब्रेक का नाम आया, तापमान का आया है। ब्रेक के बारे में आपको पूछिए तो पहली बात तो गोल आकृति में होगा, इसके बाहर और कोष्टक होंगे तो वो ब्रेक का चिन्ह होगा। तो इन सभी में दो ये कॉमन चीज हो गई। अब ये देखो ये कोई संकेत नहीं है, ये देखो टेम्परेचर भी है, ब्रेक का भी है। देखो ये टेम्परेचर का अंदर, तो ये पार्किंग ब्रेक का है, तो ये पार्किंग ब्रेक वाला तो होगा नहीं, गलत हो गया। और ये टेम्परेचर वाला ब्रेक तापमान ही तो पूछा है, तो ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा राइट आंसर। इस भाई ने दो नंबर को लगाया है, बिल्कुल राइट लगाया है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। यदि ए का ए प्रतिशत छियानवे पॉइंट चार है तो ए का मान, तो यहाँ पर ये गणित का प्रश्न है, आप देख लेना। प्रश्न संख्या चालीस आपके सामने है। सड़क चल आगे चलना अनिवार्य, सीधा आगे बढ़ना है, अनिवार्य संकेत है, कंपलसरी है ना। तो कंपलसरी आपको पता है, ये देखो एक आदेशात्मक संकेत है और ब्लू कलर में है, है ना, ये ध्यान से देखना। मतलब आदेशात्मक संकेत रेड में भी होते हैं, ब्लू में भी होते हैं, यही मैं आपको अभी समझाना चाह रहा था। और जो आप, आपके जो त्रिभुज में संकेत होते हैं हमेशा रेड कलर में होते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दी गई आकृति में ड्राइवर द्वारा दिखाए गए हाथ के संकेत का क्या अर्थ है? आप सभी देख पा रहे हैं हाथ को इस टाइप से ऊपर कर रहा है, इस टाइप से, ये अंगुलियां इसकी, मैं अंगुलियां भी बना रहा हूं, तो इसका मतलब होता है स्लो डाउन, रोकने का इरादा, मतलब वो गाड़ी को धीमा करने के लिए कह रहा है ना, तो ये आपको ध्यान रखना। तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा।
प्रश्न संख्या बयालीस, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने खालिस्तान में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया था। तो अध्यक्ष है वो उन्नीस सौ इकतीस में बने थे, बिल्कुल ठीक है ये। प्रश्न संख्या तैंतालीस, प्रार्थना समाज के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कथन सेकंड सही है केवल। प्रार्थना समाज भक्ति परंपरा का समर्थक था जिसमें सभी जातियों की आध्यात्मिक समानता पर जोर दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा? केवल तीन हो जाएगा, केवल दूसरा कथन सही है, पहला कथन जो है इसका गलत हो जाएगा। प्रश्न संख्या चौवालीस, ब्रेक फेड क्या होता है? ब्रेकिंग प्रभावशीलता में कमी ब्रेक फेड होता है। मैं आपको बताना चाहूंगा ब्रेक फेड क्या होता है। जब आपकी गाड़ी चल रही है और किसी भी वजह से अगर ब्रेक का आप ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं तो ब्रेक असेंबली गर्म हो जाती है और वो ओवरहीट होने की वजह से उसके जो आपका पता है ब्रेक शू और जो घर्षण मटेरियल है आपका, जैसे ब्रेक ड्रम या डिस्क है, उसके बीच में जो है वो फ्रिक्शन नहीं हो पाती है, घर्षण नहीं हो पाता है और घर्षण कम हो जाने की वजह से ब्रेक सही ढंग से घर्षण नहीं करने से ब्रेक लगते नहीं है। तो वो क्या होता है ओवर, मतलब या तो मतलब एक टाइप से मैं कह सकता हूं ओवर हीट हो जाने के कारण, या मैं कह सकता हूं उसमें अगर कोई ऑयल आ गया है, पानी आ गया है, तो ऐसी चीजों के होने के कारण ब्रेक फेड की समस्या आ जाती है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इस भाई ने देखो बिल्कुल गलत कर दिया भैया ना, तो ध्यान से देखना होता है। रुकिए सड़क चिन्ह का आकार अष्टकोणीय होता है, सभी को पता है। पचास तथा साठ के बीच सभी अभाज्य संख्याओं का योग आपको करना है, गणित का प्रश्न है, आप देख लेना। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद उपाधियों का अंत, तो अनुच्छेद अठारह बिल्कुल सही है। प्रश्न संख्या अड़तालीस, सड़क परिवहन तथा राजमार्ग मंत्रालय ने सारथी सॉफ्टवेयर विकसित किया है। तो सारथी, जैसे कि भगवान कृष्ण भी सारथी बने थे अर्जुन के, तो वो ड्राइवर थे उनके, तो ये ड्राइविंग लाइसेंस से संबंधित जो है सॉफ्टवेयर है सारथी पोर्टल, है ना, ध्यान रखना है। वाहन सॉफ्टवेयर भी है जो कि वाहनों से संबंधित है, याद रखना। पहली शिफ्ट में प्रश्न आया था, वाहन सॉफ्टवेयर वाहनों के पंजीकरण, सारथी पोर्टल ड्राइविंग लाइसेंस है। प्रश्न उनचास, मोटरयान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी के अनुसार किसी भी व्यक्ति को परिवहन यान चलाने के लिए प्रशिक्षु लाइसेंस तब तक नहीं दिया जाएगा जब तक उसके पास कम से कम हल्के मोटर वाहन चलाने का ड्राइविंग लाइसेंस न हो। तो आप अगर एचएमवी बनाना चाहते हैं, आप अगर एचएमवी बनाएंगे तो आपके पास में क्या होगा, पहले एक साल का एलएमवी लाइसेंस होना चाहिए, साथ ही बीस साल की उम्र होनी चाहिए, एक वर्ष, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। कार वातानुकूलन सिस्टम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? मतलब एसी सिस्टम की बात हो रही है भाई। कंप्रेसर एक इकाई है जो इंजन द्वारा संचालित नहीं होती है, सही नहीं है, गलत पूछा है ना। तो जो कंप्रेसर जो होता है इंजन से ही तो संचालित होता है। इंजन शाफ्ट होती है जिसे हम क्रैंक शाफ्ट कहते हैं, उसका फ्रंट एंड जो होता है जिसके ऊपर पुली लगी रहती है, पुली के माध्यम से जो एसी का कंप्रेसर है वो फैन बेल्ट के माध्यम से चलता रहता है। आप सभी को पता है जिन गाड़ियों में एसी होगी एक फैन बेल्ट होगी, जो गाड़ियां पावर स्टीयरिंग होगी दूसरी फैन बेल्ट होगी, और तीसरी फैन बेल्ट जैसे कि अल्टरनेटर और रेडिएटर फैन को घुमाने के लिए वो सभी में होती है। तो यहाँ पर तीन फैन बेल्ट होती है, उनमें से एक फैन बेल्ट इस कंप्रेसर को चलाती है जो कि इंजन से चलती है, तो नहीं होती, ये गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा।
तो कंप्रेसर हमेशा एक क्लच के साथ जुड़ा रहता है। तो यहाँ पर पूछा क्या है, कौन सा कथन सही नहीं है? कंप्रेसर हमेशा एक क्लच के साथ जुड़ा रहता है, ये कथन बिल्कुल सही है। कंप्रेसर आप सभी को पता है, जब हम भी जो फैन बेल्ट है वो तो इंजन के साथ हमेशा जुड़ी हुई है, है ना। कंप्रेसर और इंजन शाफ्ट के ऊपर पुली फैन बेल्ट के माध्यम से हमेशा जुड़ी हुई है और वो फैन बेल्ट हमेशा घूमती रहेगी। फिर इस कंप्रेसर को कौन बंद करेगा, कौन चालू करेगा? तो इसके लिए कंप्रेसर के साथ में एक क्लच लगी रहती है, जो कि जैसे ही हम गाड़ी के अंदर बैठे बैठे एसी ऑन करेंगे तो उस क्लच के माध्यम से माध्यम से कंप्रेसर को ऑन कर देगा। तो कंप्रेसर हो गई जैसे आटा चक्की होती है, तो उसको भी स्टार्ट करने के लिए उसके अंदर भी क्लच होती है, है ना, ध्यान रखना आप। तो ये क्लच इसमें होती है। तो जो कथन दो है वो एकदम बिल्कुल राइट आंसर है। जैसे आटा चक्की, हमारे घर की आटा चक्की खराब हुई थी तो उसकी क्लच खराब हो गई थी, वो स्टार्ट नहीं ले पा रही थी। ऐसा समझो कोई मोटर सही है लेकिन अगर स्टार्ट नहीं ले पा रही है, इसका मतलब उसका जो है क्लच खराब हो गया है। तो मोटर के अंदर क्या होता है, क्लच होता है। कंप्रेसर भी एक प्रकार का मोटर टाइप का होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे एक जो है सही हो जाएगा। यानी कि यहाँ पूछा कौन सा कथन सही नहीं है, तो कथन कौन सा सही नहीं है, कथन ये पहला सही नहीं है, तो हमने पहले को लगा दिया है। दूसरा कथन एकदम सही है तो हमें इसको छेड़ना नहीं है। एक बैग की लागत, गणित का प्रश्न है, आप देख लेना। प्रश्न संख्या जो है बावन, खालिस्तान का उपयोग वहाँ किया जाता है जहाँ दोनों दिशाओं में दृश्यता प्रतिबंधित है, मतलब दोनों दिशाओं में बहुत कम दिखाई दे रहा है। यातायात के किसी भी प्रवाह को रेखाओं को पार करने की अनुमति नहीं है। और ये होता है येलो रेखाएँ, डबल डबल येलो रेखाएँ होती है। मैं इसको लिख नहीं पा रहा हूँ, इसमें इसके माध्यम से मैं लिखता हूँ। मैं डबल डी ओ यू, मैं अंग्रेजी में लिख देता हूँ D O U double yellow रेखाएँ, येलो लाइन, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, डबल येलो लाइन होगी तो उनको आप क्या है पार नहीं कर सकते। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, दो नंबर सही हो जाएगा। और यहाँ पर प्रश्न संख्या तैतीस सॉरी तिरपन, खींचने वाले या खींचे जाने वाले, मतलब कोई खराब गाड़ी है उसको आप दूसरी सही गाड़ी से खींच के टो करके ले जा रहे हैं, टो है ना, तो ध्यान रखो टो का मतलब हो गया खराब गाड़ी को टो करके ले जाना। तो टो करके ले जाओगे तो इसकी जो स्पीड होगी, टो में स्पीड क्या होती है, टो में स्पीड होती है मैक्सिमम, सॉरी अच्छा दोनों व्हीकल के बीच की जो डिस्टेंस है वो पंद्रह फीट हो सकती है या आपके पाँच मीटर हो सकती है, है ना, याद रखना आप पाँच मीटर। तो प्रश्न संख्या यहाँ पे इसका जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन पाँच मीटर सही है। यानी दो व्हीकल जब एक एक व्हीकल सही है एक खराब है, दोनों को जोड़ के ले जा रहे हैं, दोनों के बीच में कम से कम पाँच मीटर लंबी रस्सी होनी चाहिए ताकि वो दोनों आपस में टकराए नहीं। प्रश्न संख्या चौपन, निम्नलिखित में से कौन सा ऑटोमोबाइल की जल शीतलन है, यानी कि जो रेडिएटर होता है उसमें जल शीतलन होता है, प्रणाली का आवश्यक तत्व है, रेडिएटर या कूलिंग सिस्टम का पूछ रहा है भाई। तो इंजन का वाटर जैकेट, इंजन के वाटर जैकेट में ही रेडिएटर का पानी है वो बहता है और इंजन को ठंडा करता है, रेडिएटर के। तो ये दोनों ही पार्ट क्या है यहाँ पे सही है, दोनों ही पार्ट बहुत ही आवश्यक होते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो फोर है यहाँ पे सही हो जाएगा।
जब आप रात्रि में किसी कार को ओवरटेक करना चाह रहे हैं तो आपको यह सुनिश्चित करना होगा, रात्रि के समय ओवरटेक करेंगे तो पहली बात तो डीपर देना आवश्यक है, और डीपर का ही यहाँ पर कहा जा रहा है आप ओवरटेक करने से पहले हेड लैंप जलाते हैं, मतलब हेड लैंप को फ्लैश जरूर करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस भाई ने भी सही किया है, बहुत अच्छा किया है। कार वायु शीतलन यानी वो कार जो कि केवल हवा से ठंडी होती है, सिस्टम में के संदर्भ में शीत वायु ठंडी वायु में फैलने वाली उष्मा की मात्रा खाली स्थान पर निर्भर करती है। तो ये जो ठंडी वायु होगी जो वातावरण से इंजन को ठंडा करने के लिए रेडिएटर फैन जो हवा है वो लेके इंजन के ऊपर भेजता है, तो वो जो शीत वायु है, ठंडी वायु है, उसकी जो उष्मा की मात्रा है वो किस पर निर्भर करेगी? पंख सतहों का कुल क्षेत्रफल, कि रेडिएटर फैन कितना, उसका क्षेत्रफल कितना है, मोटा है या छोटा है, शीत वायु का वेग और मात्रा भी कितनी मात्रा में हवा खींच रहा है और उसकी रफ्तार क्या है, तो ये सारी चीजें मैनर करती है। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस भाई ने देखो गलत कर दिया अभी यहाँ पे, है ना। पंखे की साइज, उसका क्षेत्रफल, है ना, उसकी मात्रा, उसकी रफ्तार, सारी चीजें होती है यार, एकदम सिंपल प्रश्न है। सड़क पर किसी भी प्रकार की ब्रेक डाउन से बचने के लिए, मतलब आप कहीं जा रहे हैं और आपको बीच में ब्रेक लगा के रोक के गाड़ी में कोई दिक्कत है उसका सामना करना पड़ता है, तो उससे बचने के लिए ब्रेक डाउन का मतलब है गाड़ी रास्ते में खराब ना हो। ब्रेक डाउन से बचने के लिए वाहन के ड्राइवर या मालिक की जिम्मेदारी है कि वह इंजन शुरू करने से पहले प्रतिदिन निम्नलिखित निरीक्षण तथा जांच करेंगे। आपको बहुत सारी चीजें चेक करनी चाहिए। कूलिंग वाटर चेंज जो है, कूलेंट चेक करना चाहिए, इंजन ऑयल है, ब्रेक ऑयल है, क्लच ऑयल है, पावर स्टीयरिंग ऑयल है, टायरों में हवा है, सब कुछ, विंड स्क्रीन साफ है या नहीं है, रियर विंड स्क्रीन है, रियर, रियर व्यू मिरर है, मतलब जो दर्पण होते हैं वो सभी आपको चेक करने चाहिए। तो कथन एक और दो है वो दोनों सही है, ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इस भाई ने देखो कितना यार ये ऐसा नहीं करना चाहिए आपको भी, है ना, तो ये गलत है। देखो आपको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना चाहिए था प्रश्न। व्हीले की नीति तैयार किसने की थी? लॉर्ड डलहौजी ने। एकदम सिंपल प्रश्न है। निम्नलिखित में से कौन सा टायर का वांछनीय गुण नहीं है? टायर का गुण नहीं है ये पूछा है। तो टायर को उसकी बाहरी परिधि पर समान रूप से घिसना चाहिए। बाहरी परिधि का मतलब है जो टायर का वह भाग जो सड़क से स्पर्श करता है, फ्रिक्शन जो, जो सरफेस होती है टायर की, तो वो समान घिसनी चाहिए। बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक है राइट आंसर है। टायर को गतिशील तथा स्थितिक, मतलब गाड़ी जब चलती है वो स्थितिक मतलब जब गाड़ी खड़ी है, दोनों स्थितियों में टायर को संतुलित होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। दोनों समय संतुलन बनाए रखना चाहिए जब वाहन गति में हो तथा साथ में बंद हो, तो ये भी कथन ठीक है। सड़क पर चलते समय टायर को अधिकतम शोर पैदा करना चाहिए, तो दिखता है एकदम गलत हो जाएगा, और गलत ही पूछा है, गुण नहीं है ना, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या छियासठ है, ईंधन आपूर्ति घटकों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ईंधन आपूर्ति के संबंध में ईंधन रेखा मतलब फ्यूल लाइन ईंधन टैंक से कार्बोरेटर या एमपीएफआई मतलब multi point fuel injection engine में उपयोग की जाने वाली सामान्य रेल प्रणाली, जिसे हम कहते हैं CRDI common rail direct injection, rail प्रणाली प्रणाली तक ईंधन ले जाती है। मतलब फ्यूल लाइन, फ्यूल लाइन क्या काम करती है? टैंक से कार्बोट, ईंधन लाइन क्या करती है? टैंक से कार्बोरेटर या एमपीएफआई तक जो है फ्यूल की सप्लाई करती है, ठीक है। तो ये बिल्कुल कथन ठीक है। ईंधन टैंक धातु की सीट या प्लास्टिक से बना होता है, ये भी ठीक है। तो ये दोनों ही कथन क्या है? सही है। ईंधन टैंक धातु की सीट या प्लास्टिक का, दोनों का बना हो सकता है, धा, मोस्टली धातु की सीट का बनाया जाता है, तो दोनों कथन सही है भाई। ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सीएनजी संपीड़ित प्राकृतिक गैस के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इस नहीं को ध्यान रखना भैया आप, तो सीएनजी को चुरा नहीं सकती, बिल्कुल ठीक है। इसमें पेट्रोल या डीजल की तरह मिलावट नहीं की जा सकती, यह भी ठीक है। सीएनजी वाहनों में सिलेंडर के लिए कम जगह की आवश्यकता है, कम नहीं ज्यादा होती है, इसलिए कथन गलत हो जाएगा, वो सही नहीं है, यही पूछा है, तो ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। सीएनजी पेट्रोल या डीजल से सस्ती है, यह भी ठीक है, सस्ती पड़ती है, तभी तो हम सीएनजी से चला रहे हैं ना। पेट्रोल अगर सौ रुपए में दो किलोमीटर निकालेगा तो सीएनजी चार निकाल देगी, इतना फर्क होता है अभी। सीएनजी अधिक कुशलतापूर्वक तथा पूर्ण रूप से जलती है, ये भी ठीक है, तभी तो सस्ती पड़ती है, है ना। तो ये तीनों कथन सही है, कथन दो गलत है और गलत ही पूछा गया, इस भाई ने इसको भी गलत कर दिया देखो, है ना। प्रश्न संख्या बासठ, खालिस्तान के दौरान सड़क दुर्घटना पीड़ितों को तुरंत तथा उचित प्राथमिक उपचार दिए जाने से जीवित रहने की संभावना कई गुना बढ़ जाती है तथा क्षति की गंभीरता कम हो जाती है। और ये बात हो रही है स्वर्णिम घंटा के बारे में, गोल्डन आवर, धारा दो की उपधारा बारह ए, है ना, याद रखना आप। मैं दोबारा से बता देता हूं, जो एम वी ए है, एम वी ए सेक्शन टू और टू की बारह ए, ठीक है, ये याद रखना भी आप। तो अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस त्योहार को तेलंगाना का सांस्कृतिक पहचान का प्रतीक माना जाता है? तो यहाँ पर बथुकमा, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया है। निम्नलिखित में से कौन सा सड़क चिन्ह का उद्देश्य है? सड़क चिन्ह का उद्देश्य क्या होना चाहिए? सड़क की सुरक्षा, सड़क पर सुरक्षा सुनिश्चित करना, दक्षता को बढ़ावा देना, बिल्कुल कथन ठीक है। सभी सड़क उपयोगकर्ताओं को व्यवस्थित आवागमन, मतलब जितने भी ट्रैफिक है वो एकदम व्यवस्थित रूप से आगे बढ़े, आए और जाए, तो ये भी बिल्कुल ठीक कथन है। यानी कि जो सड़क संकेत हम या सड़क चिन्हों का प्रयोग करते हैं तो इसका उद्देश्य क्या होता है कि भी जो सड़क उपयोग करता है वो एकदम व्यवस्थित आवागमन करते रहे। तो ऑप्शन नंबर एक और दो दोनों सही है, ऑप्शन नंबर तीन करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये एक रीजनिंग का प्रश्न है, आप देख लेना। प्रश्न संख्या छियासठ, वाहन में ट्रांसमिशन सिस्टम, ट्रांसमिशन सिस्टम में देखो क्या क्या आता है, मैं आपको बता देता हूं। ट्रांसमिशन सिस्टम में क्या क्या आएगा, क्लच आएगी, C L U T C H clutch, और गियर आएगा, गियर बॉक्स, ठीक है, यू जॉइंट भी आएंगे, यू जॉइंट, प्रोपेलर शाफ्ट भी आएगी, ठीक है, और डिफरेंशियल भी आएगा।
ठीक है, डिफरेंशियल भी आएगा और रियर, रियर एक्सल भी आएगी, रियर एक्सल भी आएँगी। और इसके अलावा बस ये होते हैं जिनके, देखो ट्रांसमिशन सिस्टम का मतलब क्या है, नाम जैसे पता चल रहा है, नाम पता चल रहा है trans, trans, transmission, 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 transmission का मतलब हो गया ट्रांसफर करना, ट्रांसफर करना है ना, इसको ध्यान से समझना आप। तो मतलब जो चीजें किसी पावर को ट्रांसफर करने का काम करेगी वो ट्रांसमिशन सिस्टम का पार्ट होगी। तो इसमें क्लच जो है बिल्कुल करती है, गियर बॉक्स भी करता है। नोदक शाफ्ट को हम प्रोपेलर शाफ्ट कहते हैं, है ना, नोदक शाफ्ट को क्या कहते हैं, प्रोपेलर शाफ्ट, प्रोपेलर शाफ्ट, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये क्या है, ये भी कथन सही हो जाएगा, तो ये तीनों कथन सही हो जाएँगे। मतलब वाहन में जो ट्रांसमिशन सिस्टम होता है वो इन सभी का पार्ट होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान में वो रखना है। अगले प्रश्न पे चलता है, प्रश्न संख्या 67, भारतीय रिजर्व बैंक विभिन्न परिपक्वता तिथियों के लिए रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट तय करता है, निम्न में से कौन सा सही है? तो ये रात भर का, सात दिन का, चौदह दिन का, ये रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट है, इसको ये सर्कुलेट करती रहती है, तो ये कभी भी बदल सकती है, तो ये तीनों कथन सही है। प्रश्न संख्या अड़सठ आपके सामने, वाहनों में सस्पेंशन सिस्टम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सस्पेंशन के बारे में, सस्पेंशन स्प्रिंग, शोक अवशोषक, लिंकेज सिस्टम को दिया गया शब्द है, बिल्कुल। जो एक यान को उसके पहियों से जोड़ता है, बिल्कुल सही बात है। सस्पेंशन जो है गाड़ी की ऊपर की बॉडी और नीचे का जो आपका चेसिस होता है, चेसिस या हम कह सकते हैं जो एक्सल, जो एक्सल के ऊपर चेसिस होता है वो चेसिस के ऊपर बॉडी होती है। तो यहाँ पर जो है आपको पता होगा सस्पेंशन जो होता है चेसिस और एक्सल के बीच में होता है। तो ये ऑप्शन नंबर जो एक है कथन, ये ठीक है। सस्पेंशन सिस्टम दोहरे उद्देश्य को पूरा करता है, दोहरा मतलब एक से अधिक काम है। यान की सड़क पर पकड़ और हैंडलिंग, आसानी से मुड़े और सड़क पर है गाड़ी की पकड़ अच्छी तरीके से रहे, ये बिल्कुल सस्पेंशन का काम होता है। सुरक्षा सुनिश्चित करें, ड्राइविंग सुविधा के लिए ब्रेक लगाने में योगदान करें। आपकी गाड़ी का सस्पेंशन अच्छा तो ब्रेकिंग के दौरान भी आपको दुविधा नहीं होगी, है ना, तो ये होता है। तथा यान में बैठे लोगों को सड़क के शोर, धक्के, कंपन आदि से आरामदायक तथा उचित रूप से अलग रखता है। तो ये दोनों कथन क्या है, एकदम सही है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर एक हो जाएगा राइट आंसर। ट्रैफिक लाइट के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी लाइट धीमी गति से चलने तथा सावधानी से आगे बढ़ने का संकेत देती है? फ्लैशिंग एम्बर लाइट, मैं आपको बता देना चाहता हूं, फ्लैशिंग एम्बर लाइट को आप yellow, yellow, yellow flashing light, light भी कह सकते हैं। येलो फ्लैशिंग लाइट ही एम्बर लाइट होती है। यहां पर अगर भी फ्लैशिंग येलो लाइट भी आता तो भी हम ऑप्शन नंबर एक करते, क्योंकि यहां पर देखो होता क्या है, पहली प्राथमिकता जो होती है एम्बर को होती है, दूसरी प्राथमिकता यहां पर येलो कलर को होती है, ठीक है, और तीसरी प्राथमिकता यहां पर जो है कई बार नाम आ जाता है क्या, जो नाम आता है ये नारंगी, नारंगी है ना, तो ये आपको ध्यान, नारंगी, नारंगी। तो इन तीनों में से जो भी नाम आए तो इन तीनों में से प्राथमिकता एम्बर को होती है, दूसरे नंबर पे येलो को, तीसरे नंबर पे नारंगी। तीनों का ही सेम मीनिंग है, सेम ही एक लाइट है, लेकिन इन एक लाइट के तीन नाम है। तो आपको एम्बर दिखे तो एम्बर वाला आपको करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो पूछा गया है इस हिसाब से फ्लैशिंग एम्बर संकेत हो जाएगा। और इसका मतलब क्या होता है, आप अगर एम्बर लाइट फ्लैश कर रही है तो आपको गाड़ी की गति धीमी करनी है और यहाँ पर आपको धीरे धीरे सावधानी से आगे बढ़ना है। जैसा कि येलो फ्लैशिंग लाइट है वही मीनिंग फ्लैशिंग एम्बर का होता है ना, तो आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा राइट आंसर। इस भाई ने भी बहुत अच्छा लगाया है, राइट आंसर लगाया है। टेलीस्कोपिक फोर्क अवशोषक सस्पेंशन के संदर्भ में निम्नलिखित में से सही कथन, सही बताना है भाई। वो टेलीस्कोपिक फोर्क अवशोषक का मतलब है ऐसे जो है शॉक एब्जॉर्बर या ऐसे टेल जो अवशोषक है जो एक टाइप से मैं कह सकता हूं डैम्प करने का, स्प्रिंग का, हाइड्रोलिक का जो है काम एक साथ करते हैं। मतलब वो हाइड्रोलिक से भी काम करते हैं जैसे मोटरसाइकिल के सस्पेंशन होते हैं, ठीक है ना, ध्यान रखना। वो एक प्रकार से क्या करते हैं, हाइड्रोलिक्स इसमें सस्पेंशन प्लस शॉक एब्जॉर्बर दोनों काम एक साथ करता है। Telescopic fork motorcycle front suspension का एक रूप है, जिसे कि जो मोटरसाइकिल होती है आगे उसमें स्प्रिंग भी होती है और ऑयल भी होता है ना, तो वो हाइड्रोलिक भी है और स्प्रिंग भी है, जिसका उपयोग इतना सामान्य है कि यह लगभग सार्वभौमिक है, मतलब हर कोई इसका प्रयोग कर सकता है, बिल्कुल ठीक है। टेलीस्कोपिक फोर्क ट्यूब तथा स्लाइडर्स का उपयोग करता है, इसमें स्प्रिंग तथा डैम्पर्स दोनों होते हैं, स्प्रिंग भी है और डैम्पर्स भी, डैम्प भी है, जो मतलब कि इस, एक स्प्रिंग का क्या काम होगा, स्प्रिंग का काम होगा रोड के झटके गाड़ी को ना पहुंचे। लेकिन ये ये हो गया सस्पेंशन, जैसे कोयल स्प्रिंग सस्पेंशन हो गया। मैं आपको एक चीज बताता हूं यहाँ पे, एक तो हो गया coil spring suspension, C O I L coil spring suspension, ठीक है। एक मैं आपको नाम ले रहा हूं डैम्पर्स, डैम्पर्स। अब देखो कोयल स्प्रिंग सस्पेंशन का काम क्या है, रोड के झटकों को सहन करना, है ना। रोड के झटके तो ये लेगा, लेकिन ये डैम्पर क्या है, ये जो स्प्रिंग रोड के झटके से उछाल मारेगी, तो उछाल मारने से गाड़ी उछलेगी, तो इस स्प्रिंग को द, दब, दबेगी तो झटके से, लेकिन वापस उछाल मारेगी, उसको रोकने का काम करेगा डैम्पर। यानी डैम्पर्स का जो काम है वो एक प्रकार का शॉक एब्जॉर्बर करता है। तो जो आपके टेलीस्कोपी जो फोर्क ट्यूब या टेलीस्कोपिक जो अवशोषक होते हैं, टेलीस्कोपिक फोर्क अवशोषक यानी कि शॉक एब्जॉर्बर, तो ये दोनों काम करता है, स्प्रिंग का भी और डैम्पर्स का भी, मतलब पूरा एक सस्पेंशन सिस्टम बन जाता है। तो ये दोनों कथन क्या है यहाँ पे एकदम सही है, तो ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रश्न को छोटा करना पड़ेगा, चित्र दिख नहीं रहे होंगे आपको शायद। प्रश्न संख्या इकहत्तर है, निम्नलिखित में से कौन सा सड़क चिन्ह सामान्यतः पहाड़ी सड़कों पर लगाया जाता है जहां सड़क पर धूल मिट्टी और बजरी गिरती रहती है। धूल मिट्टी और बिजली के बारे में कहा गया है, तो आपको पता है पहला जो है पेडेस्ट्रियन के बारे में है, ये आगे सकड़ा पुल है, ये यहाँ पर है फिसलन भरी सड़क है और ये बजरी का है, तो ऑप्शन नंबर डी या चार नंबर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रश्न संख्या बेहतर है, as per the motor vehicle act 1988 means a motor vehicle to which a semi trailer is attached, यानी ऐसा व्हीकल जिसमें सेमी ट्रेलर जोड़ा गया है। मतलब एक चीज आप बताओ, इस आर्टिकुलेटेड व्हीकल का मतलब होता है जोड़न यान, मतलब कि जो है जोड़न यान, जोड़ा गया वाहन, मैं कह सकता हूं जोड़ा गया वाहन, ठीक है, ये इसका मतलब हो गया। अब आप बताओ जो ट्रेलर होता है, मैं आपको बताता हूं ट्रेलर, ट्रेलर भी हो सकता है, trailer T R A I trailer, trailer या semi trailer, semi trailer, semi trailer. इस ट्रेलर या सेमी ट्रेलर का मतलब है एक ट्रेलर भी जुड़ा हो सकता है या सेमी ट्रेलर भी हो सकता है, जिसमें एक आगे ट्रक होगा पीछे ट्रॉली होगी। तो ऐसे व्हीकल को हम क्या कह सकते हैं, ऐसे वाहनों को हम कह सकते हैं आर्टिकुलेटेड व्हीकल। तो आपको यहाँ पर जोड़न यान है, इसको हम हिंदी में जोड़न वाहन का मतलब है दो वाहन आपस में जुड़े हुए हैं, जैसे ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली और ट्रक के पीछे ट्रेलर, है ना। तो याद रखना आप, जो लंबे ट्रक होते हैं हम उनको ट्रेलर बोलते हैं ना, क्यों बोलते हैं? क्योंकि आगे उनके ट्रक होता है और पीछे ट्रॉली होती है, इसीलिए आगे तो इंजन वाला पार्ट होता है, पीछे सामान डालने वाला, इन दोनों को जोड़ेंगे तो वो एक प्रकार का आर्टिकुलेटेड व्हीकल कहलाता है, यानी जोड़न यान, संयुक्त यान। तो मतलब आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। इस भाई ने लगाया है तीन नंबर, तीन नंबर है एडेप्टेड व्हीकल। एडेप्टेड जो व्हीकल होता है आपको पता है, जो स्पेशल पर्सन जो होते हैं, स्पेशल मैं बता दूं विकलांग व्यक्ति जो होते हैं, स्पे, स्पेशल पर्सन, स्पेशल पर्सन का मतलब है विकलांग जो व्यक्ति है ना, उनके लिए, उनके लिए काम में आता है, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर तीन नहीं होगा इसका, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। प्रश्न संख्या तिहत्तर है, यहाँ पर जो है एक प्रश्न पूछा गया कि तरुण दक्षिण की ओर तीन किलोमीटर चलता है, पूर्व की ओर मुड़ता है, चार किलोमीटर चलता है, इस टाइप से। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो है चार एकदम सही है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। प्रश्न संख्या चौहत्तर है, एक गणित का प्रश्न है, आप कर लीजिए। गोल कृमि निम्नलिखित में से किस संघ से संबंधित है? तो ये जीके का प्रश्न है, एस्केल लिमिन्थीज। तो बहुत अच्छा, पता नहीं कैसा नाम है ना, हार्ड प्रश्न जरूर थोड़ा सा। सड़क चिन्ह सामान्यतः आने वाले यातायात की रेखा पर समकोण पर लगाए जाते हैं। ये भी हाईवे इंजीनियरिंग का प्रश्न आ गया है, बहुत डीपली क्वेश्चन है, तो इसके बारे में हम आगे आने वाली वीडियोज में आपको इसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। जो क्वेश्चन नए आए हैं इनके ऊपर हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। तो सड़क चिन्ह सामान्यतः आने वाले यातायात की यात्रा की रेखा पर समकोण पर लगाए जाते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। प्रश्न संख्या सतहत्तर जो है गणित का प्रश्न है और प्रतिशत से संबंधित है, ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर है। प्रश्न संख्या अठहत्तर है, किसी वाहन में दिए गए डैशबोर्ड चिन्ह का क्या अर्थ होगा? संकेत प्रकाश, खतरे का तो त्रिभुज में होता है तो ये तो गलत हो जाएगा। आंतरिक डिब्बे का प्रतिनिधित्व ये भी गलत हो जाएगा। दिन के समय ये भी गलत हो जाएगा। यह है संकेत प्रकाश, मतलब कि आपको ये सूचित करने का काम करता है कि लाइट ऑन है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, कोई इसमें दो राय नहीं है। प्रश्न संख्या सेवेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा इंजन के स्नेहन का उद्देश्य है? स्नेहन का मतलब है लुब्रिकेशन, यानी कि इंजन जो ऑयल होता है, इंजन ऑयल का काम क्या है, ये पूछा गया है। मतलब जो है मेन पर्पज, ऐसा आप समझो, main, main purpose of engine oil, इंजन ऑयल, ठीक है, ये पूछा गया इसमें। तो आपको पता है इसमें ऑप्शन नंबर एक क्या दिया है, शीतलन प्रभाव प्रदान करना, कूलिंग, कूल करना इंजन को। बिल्कुल इंजन गर्म हो जाएगा अगर इंजन ऑयल का लेवल कम हो जाता है तो। जितना संभव हो सके चलने वाले हिस्सों की टूट फूट, मतलब मूवमेंट जो पार्ट करते हैं उनको आपस में रगड़ खाने से बचाना, टूट फूट से उसको कम करना। तो ये दोनों कथन सही है, ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। आज का हमारा लास्ट का प्रश्न है, लाइसोसोम के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही पूछा अभी, है ना। तो यहाँ पर लाइसोसोम कोशिका का अपशिष्ट निपटाने वाला तंत्र है, ठीक है। लाइसोसोम को कोशिका का बिजली घर कहा जाता है, ये गलत है। तो केवल कथन एक नंबर सही हो जाएगा। तो ये था आपका Punjab and Haryana high court driver 2024 का 14 जनवरी को सेकंड शिफ्ट का जो पेपर हुआ है वो पेपर मैंने आपको यहाँ पर सॉल्यूशन करवाया है और आपको समझ में आया होगा। किसी भी प्रश्न पे अगर आपको डाउट है तो आप मुझे बता सकते हैं। मुझे लगता नहीं कोई ज्यादा बड़ा डाउट यहाँ पर आपके सामने आया होगा और मुझे कोई यहाँ पर डाउटफुल क्वेश्चन लगा नहीं ऑब्जेक्शन के लिए। फिर भी आपको अगर कोई भी पर्सन जो है डाउट के लिए लगता है तो आप मुझे सेंड कर सकते हैं। और दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, अगर आपका स्कोर आपने चेक कर लिया है तो आप मुझे अपना जो स्कोर है कमेंट सेक्शन में बताएं। Google Form का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर आप जाके Google Form को भरें ताकि हम आपकी कट ऑफ है वो तैयार कर सकें। आप एकदम रियल डाटा उस Google Form में भरिएगा ताकि हम आपको एक सटीक जो है डाटा आपको अवेलेबल है यहां पर करवा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच। इसके अलावा बताना चाहूंगा, अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप बिल्कुल।